अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम आ गए हैं बहुत ही टेस्टी रेसिपी के साथ, जो कि है aloo katli की बहुत ही chatpati sabji, जो कि आप रोटी, पराठा या फिर दाल चावल के साथ एंजॉय कर सकते हैं। बहुत टेस्टी लगता है, बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ही आसान रेसिपी है। तो अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें मेरे रेसिपी को, ताकि ऐसे ही और भी इजी और टेस्टी रेसिपी मैं आपको और आगे दिखा सकूं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो मैंने यहाँ पे पाँच से छः आलू को, यानी कि जो आलू है उसको हमने कतलियों के शेप में, यानी कि गोल गोल हमने इसको काट के रख लिया है। बहुत ही आ, अच्छे से मैंने इसको साफ़ करके स्टार्च निकाल के, यानी कि धो के रख लिया है। दो बड़े प्याज हमने स्लाइस करके रख लिया है और छः से सात हरी मिर्च। हरी मिर्च इसमें हम थोड़ा सा ज़्यादा ऐड कर रहे हैं, तो अगर आप चाहें तो आप जितना स्पाइसी खाते हैं आप उस हिसाब से ले लीजिए। तो मैंने इसको अच्छे से वॉश करके रख लिया था। एक कढ़ाई में हम डाल रहे हैं मस्टर्ड ऑयल। आप चाहे तो कोई भी ऑयल डाल दीजिए, लेकिन इस सब्ज़ी को अगर आप मस्टर्ड ऑयल में बनाते हैं तो बहुत टेस्टी लगता है। तो जब मस्टर्ड ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा, यानी कि धुआं निकलने लगेगा, तब हम इसमें डालेंगे आलू। जितने भी हमने आलू कट कर दिए थे राउंड शेप में, वो हम इसमें डाल देंगे, ताकि हम इसको हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। जी हाँ, हम आलू को पहले फ्राई कर रहे हैं ताकि जो आलू है वो घुले नहीं, थोड़े से खड़े खड़े रहें। तो इस हिसाब से हम इसको फ्राई कर रहे हैं। तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़ा सा गोल्डन कलर में नहीं हो जाता। तो इस तरह से आपको फ्राई करते रहना। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए, हमारे जो आलू है वो फ्राई हो चुके हैं, बस इतना ही आपको फ्राई करना है। अब इसको हम निकाल लेंगे। थोड़ा सा गोल्डन कलर में आने के बाद एक दूसरे वेजल में हम इसको निकाल देंगे। अगर आपको अपने पसंद की कोई भी डिश चाहिए जो कि मैं आसान तरीके से बना सकूं और आपको दिखा सकूं तो मुझे बहुत खुशी होगी। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि ऐसी कौन सी डिश है जो मैं आपको बनाकर दिखा सकूं। तो इस तरह से सारे आलू मैंने निकाल दिए हैं। अब उसी में हम डालेंगे एक चम्मच भर का ज़ीरा और जितने भी प्याज मैंने कट किया है वो हम इसमें डाल देंगे। प्याज की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा है तो आप इसी तरह से डालें और हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। ज़्यादा इसको आपको ब्राउन नहीं करना है, याद रखें, थोड़ा सा गोल्डन कलर आने तक इसको हम फ्राई करेंगे। बस इतना ही हम इसको फ्राई करेंगे। अब बाकी के हम इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड कर लेते हैं। गैस को हमने स्लो कर दिया है। अब नेक्स्ट हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच हल्दी, नेक्स्ट डालेंगे एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच भर का हम डालेंगे इसमें धनिया का पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे, एक चम्मच भर का हम डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। यानी कि सारे इंग्रेडिएंट हमने प्याज में डाला हुआ है। गैस को स्लो करके ही आप सारे मसाले ऐड कीजिएगा, वरना जो मसाले हैं वो जल जाएंगे। तो हल्की आंच में हम इसको हल्का सा भुनेंगे दो मिनट के लिए, ताकि जितने भी प्याज है उसमें मसाले अच्छे से लग जाएं। अब नेक्स्ट हम डालेंगे इसमें फ्राई किए हुए आलू, जिसको हमने स्टार्टिंग में फ्राई करके रख लिया था, वो सारे आलू हम इसमें डाल देंगे। अब प्याज के साथ हम इसको अच्छे से मिक्सअप करेंगे, ताकि जितने भी इंग्रेडिएंट्स हमने मिलाया है प्याज में वो सारे के सारे हमारे आलू में भी लग जाए। तो इस तरह से हम अच्छे से इसको मिक्सअप करेंगे। फिर डालेंगे एक चम्मच भर का नमक। नमक हमको लास्ट में डालना है और हरी मिर्च जो हमने कट करके रख लिया है वो भी हम लास्ट में डालेंगे। तो इस तरह से हम टेस्ट के हिसाब से नमक डाल रहे हैं, आप ध्यान से डालिएगा। तो अच्छे से हम इसको मिक्सअप करेंगे ताकि सारे इंग्रेडिएंट अच्छे से मिक्सअप हो जाए। अब इसको हम ढक देंगे पाँच मिनट तक स्लो फ्लेम पे। तो चलिए पाँच मिनट हो चुका है, ओपन करके देखते हैं। आलू की कतलियों की जो चटपटी सब्ज़ी है वो यहाँ पे बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं जितने भी मसाले हैं वो अच्छे से हमारे आलू में लग चुका है और आलू भी अच्छे से हमारा पक चुका है यहाँ पर प्याज के साथ। तो अच्छे से इसको मिक्सअप करेंगे और लास्टली इसमें डालेंगे हम थोड़े से धनिया की पत्तियाँ। तो बस इसको गर्मा गर्म आप एंजॉय कीजिए। रोटी पराठा या दाल चावल के साथ बहुत टेस्टी लगता है। और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो अपने फैमिली, अपने फ्रेंड्स, अपने मेहमानों को खिलाएं, खाएं और खुश रहें। और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। Thanks For Watching.